नमस्कार मित्रों, मेरा नाम है Mrunal पटेल और आज हम देखेंगे 30 नवंबर सोमवार को इंडियन एक्सप्रेस में मुझे काम की चीज़ें क्या लगी। सबसे पहले एफपीआई, फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट, मतलब कोई विदेशी एंटिटी भारत की कंपनी के अप टू 10% शेयर्स खरीदे तो हम कहते हैं एफपीआई है, अगर उससे ज़्यादा खरीदे तो हम कहते हैं फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट यानी एफडीआई है। समाचार कुछ इस तरह से हैं कि अप्रैल से लेके जो अपना ये नया फाइनेंशियल ईयर शुरू हुआ, अब तक करीब 1.5 लाख करोड़ से ज़्यादा का एफपीआई भारत में आ चुका है। हालांकि इसमें से ज़्यादातर उन्होंने जो शेयर्स खरीदे हैं वो प्राइवेट सेक्टर कंपनियों के खरीदे हैं। पब्लिक सेक्टर कंपनियां यानी सरकार जहां पर मेजोरिटी शेयर होल्डर है और सरकार डिसइन्वेस्टमेंट करके, विनिवेश करके अपना शेयर्स बेचना चाहती है, वो सब सरकारी कंपनियों के शेयर्स ये एफपीआई वाले खरीद नहीं रहे हैं। उसके कारण मेन तो यही है कि सरकारी कंपनी आप जानते हैं अच्छा प्रॉफिट जनरेट नहीं करती, एफपीआई को लगता है इसमें से अच्छा डिविडेंड या ग्रोथ हमको मिलेगा नहीं। तो सरकार के आजकल जो डिसइन्वेस्टमेंट के प्लान होते हैं कि हम सरकारी कंपनियों के शेयर्स बेच दें जिससे हमको पैसा मिले, उससे गरीब कल्याण की योजनाएं सब चलाई जाए, वो सब मुश्किल लगता है। एनीवेज, ये अपने आप में कोई एमसीक्यू का मुद्दा नहीं है, लेकिन ये सब mains में जब आप लिखना शुरू करें कि डिसइन्वेस्टमेंट, उसके फ़ायदे, सामने चुनौतियाँ, तो ये सब चुनौतियाँ हमें दिखती हैं। उसके अलावा पेज वन पर एक और चीज़, आत्मनिर्भर। आत्मनिर्भर कंसेप्ट आप समझते हैं कि हम बाहर से इंपोर्ट कम करें, अपनी खुद से सब डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरिंग और डिमांड को बढ़ाएं। आप ये भी जानते हैं कि अहमदाबाद से मुंबई बुलेट ट्रेन का निर्माण हो रहा है। अब पहले ये बुलेट ट्रेन के अंदर जो जो सामान अलग-अलग कंपोनेंट्स होंगे, ट्रांसपोर्टर और लॉन्चर मशीन और जो भी चीज़ें, वो हमने चीन से खरीदनी थी। और ऐसा एक एक मशीन करीब सेवेंटी टू एटी करोड़ का लगता था और बुलेट ट्रेन में ऐसे तीस अलग-अलग मशीन्स बनाने थे। तो अब सरकार ये सोच रही है कि वो सारे मशीन्स चीन से न इंपोर्ट करते हुए हम भारत में ही ऐसा कुछ डेवलप करने की कोशिश करें ताकि अपना और आत्मनिर्भर बन, बन सके। पेज वन पर तीसरा समाचार है public private partnership for leopards. Leopards यानी तेंदुआ, आप जानते हैं क्योंकि जंगल कम हो रहे हैं तो मनुष्यों के साथ उनका मैन एनिमल कन्फ्लिक्ट बढ़ रहा है। तेंदुआ आके किसी बच्चे को उठा लेता है, गाय मवेशियों को खा जाता है। तो मुकेश अंबानी और उनकी रिलायंस कंपनी, कंपनीज एक्ट में आप जानते हैं बड़ी कंपनियों ने पिछले तीन साल का एवरेज प्रॉफिट क्या था उसका two percent, two percent of the average profit in last three years, उतना कॉरपोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी यानी सीएसआर के नाम पर ये समाज कल्याण में हॉस्पिटल खोला, स्कूल खोला, टॉयलेट्स बनाए पब्लिक के लिए, ऐसा काम करना पड़ता है। तो मुकेश अंबानी ने कॉरपोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी फंडिंग के नाम पर एक प्राइवेट ज़ू बनाया है जामनगर में उनकी रिलायंस रिफाइनरी के पास, जिसका नाम है Greens zoological rescue and rehabilitation kingdom. और क्योंकि एक प्रकार का ज़ू है तो उन्होंने सेंट्रल ज़ू अथॉरिटी यानी सी जेड ए से परमिशन भी लिया है। और फिर अब गुजरात सरकार के साथ पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप अग्रीमेंट, जहाँ पर गुजरात सरकार के फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ने जिन तेंदुओं को पकड़ा होगा, ऐसे कैप्चर तेंदुओं को इस ज़ू में रखा जाएगा और ताकि वो फिर मैन एनिमल कन्फ्लिक्ट थोड़ी कम हो सके। तो public private partnership infrastructure, education, health के साथ साथ अब एनवायरमेंटल कंजर्वेशन में भी आ रही है, ऐसा कहीं पर mains में आपने बोल बच्चन करनी हो तो। So that was page one. उसके बाद पेज थ्री एंड फोर, वैसे तो स्टेट स्पेसिफिक न्यूज़, लेकिन वहाँ से ये एग्रीकल्चर फिशरमैन टाइप के कुछ चीज़ें हमें जानने को मिलती हैं। किसान क्रेडिट कार्ड, वो आगे चल के सरकार ने बोला था फिशरमैन को भी दिए जाएंगे और उसकी मदद से वो बैंकों से दो लाख तक का उनको लोन मिल सकता है। फिशरमैन को लोन चाहिए होगा क्या? हाँ, वो जो बड़ा डीजल ट्रॉलर चलाता है डीजल खरीदने के लिए, मछलियाँ पकड़ता है तो वो बिगड़ नहीं जाए इसलिए उसने वो आइस बॉक्स में रखना है, तो बर्फ़ खरीदने के लिए जो उसकी बोट में काम कर रहे हैं उन फिशरमैन क्रू को सैलरी देनी पड़ती है, तो उनको भी काफ़ी सारे पैसों की पूंजी की ज़रूरत तो होती है। लेकिन पता चला कि बैंक वाले हार्डली तीस हज़ार चालीस हज़ार से ज़्यादा लोन पास नहीं करते और कोरोना के चलते फिशरमैन के प्रॉब्लम्स बढ़े हैं। एक ज़माने में हम लोग बहुत सारा सी फूड, ये प्रॉन्स, झींगे, मछलियाँ चीन को एक्सपोर्ट करते थे, लेकिन कोरोना के नाम पर अब चीन में जब हमारा सामान जाता है तो वो उसका ज़्यादा इंस्पेक्शन करते हैं और उसमें बहुत ज़्यादा टाइम लग रहा है, और फिर कोरोना में हमको मंदी है बोल के चीन के इम्पोर्टर्स जो भारत से मछलियाँ खरीदते हैं वो लोग पेमेंट क्लियर नहीं कर रहे हैं और ऐसे करोड़ों रुपए के पेमेंट पेंडिंग है। और भारत के फिशर्समैन फिशरमैन का ये मानना है कि असल में चीन के ऐसे इम्पोर्टर बहाना बना रहे हैं, वो हमसे भी सामान खरीदते हैं लेकिन पेमेंट क्लियर नहीं कर रहे हैं, और पैरेलली कहीं और वियतनाम, थाईलैंड वगैरह जो फिशरमैन होंगे जो बहुत ज़्यादा डेस्परेट होंगे, उनको भी गरीबी और प्रॉब्लम्स, तो उनसे भी वो माल खरीद रहे हैं और सब मतलब बदमाशियाँ चल रही हैं। भारत के फिशरमैन चाहें तो चीन को न फोकस करते हुए यूरोपियन यूनियन में अपने सी फूड एक्सपोर्ट करने की कोशिश करें, लेकिन प्रॉब्लम्स ये हैं यूरोपियन यूनियन के एस पी एस नॉर्म्स यानी वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, उसके नीचे sanitary and phytosanitary agreement S P S, उसमें अलग अलग देशों को पावर है कि वो जो भी एग्रीकल्चर फूड टाइप की चीज़ें हैं उसमें और स्ट्रिक्ट नियम बना सकते हैं कि इतने से ज़्यादा उसमें आर्सेनिक नहीं होना चाहिए, ये केमिकल नहीं होना चाहिए, वरना इंपोर्ट होने वाली चीज़ को बैन कर सकते हैं। So unnecessarily very heavy standards are imposed, जिसके चलते भारत के ये सब फिशरी प्रोडक्ट्स यूरोपियन यूनियन में हम चाहे तो भी उतना ज़्यादा एक्सपोर्ट नहीं कर पाते क्योंकि वो घड़ी घड़ी उसको बैन कर देते। तो फिशरमैन के प्रॉब्लम्स पहले से थे और कोरोना के चलते और बढ़े हैं। यानी mains के अंदर ये कुछ लिखना हो एग्रीकल्चर एलाइड सेक्टर, तो एलाइड सेक्टर में ये सब की भी थोड़ी थोड़ी बात ज़रूरी है।
So that was page four. उसके बाद पेज फाइव सरकारी विज्ञापन, पेज सिक्स राशि भविष्य काम का नहीं, पेज सेवन में भी सरकारी विज्ञापन काम का नहीं। पेज एट पर पहुंचते हैं। पेज एट यानी कॉलम्स। कॉलम्स में आप जानते हैं GDP growth रेट, मान लीजिए पिछले साल हमारे देश में टोटल गुड्स एंड सर्विसेज का उत्पादन हुआ हो 200 लाख करोड़ और उसके सामने इस वर्ष जो जितना ज़्यादा उत्पादन होगा तो परसेंटेज हम जो निकाले उसको कहते हैं GDP growth रेट। अब ऐसा एनुअल GDP growth रेट भी हो सकता है और अगर हम साल को चार हिस्सों में डिवाइड करें तो हर क्वार्टर में तीन तीन महीने होंगे तो क्वार्टरली ग्रोथ रेट भी हो सकता है, जिसको हम Q one, Q two, Q three, Q four बोलते हैं। तो आंकड़े कुछ इस तरह से देखने को मिले कि अपना ये लेटेस्ट फाइनेंशियल ईयर यानी दो हज़ार बीस इक्कीस, उसके अप्रैल मई जून पहला क्वार्टर, उसमें पिछले वर्ष के उसी तीन महीनों की अपेक्षा कितना ज़्यादा जीडीपी उत्पादन हुआ था तो पता चला नेगेटिव में करीब 24 परसेंट। और फिर ये Q2 मतलब जुलाई अगस्त सितंबर इस साल के इस सेकंड क्वार्टर में कितना उत्पादन हुआ compare to previous years quarter, तो पता चला माइनस सेवन पॉइंट फाइव। हालांकि पिछले क्वार्टर मतलब Q1 के सामने Q2 में जितना फॉल डाउन है वो तो मतलब रिलेटिवली कम दिखता है, अब थोड़ा ऊपर आ रहा है, यानी हमारी Economy अब वापस recovery मोड में है, ऐसा सब जताने के लिए पेज एट पर बोल बच्चन टाइप के दो तीन कमेंट लिखे गए हैं। कुछ खास इसमें पढ़ने लायक चीज़ें नहीं, दो कारण से, क्योंकि वो स्टैटिस्टिकल डेटा को ही बार बार पढ़ के बनाया गया है, और दूसरा कि पूरे साल का जब डेटा आएगा Economic Survey में हमने वही तैयार करना है। हालांकि वहाँ से एक हमको डेफिनेशन कंसेप्ट मिलता है, incremental कैपिटल आउटपुट रेशियो, यानी कि अगर आपने मान लीजिए एक गाड़ी बनानी है तो उसके लिए कितना कैपिटल यानी कि पूंजी आपको चाहिए। अगर आपको ज़्यादा पूंजी चाहिए तो वो अच्छी बात नहीं है, क्योंकि वो ऐसा दिखाता है कि बहुत ज़्यादा पैसा लगा हो तब जाके अपना एक यूनिट कार या मोबाइल या कुछ बनता है। भारत में ये जो incremental कैपिटल आउटपुट रेशियो यानी ICOR, वो पिछले चार पाँच वर्षों में देखें तो 3.8 से बढ़कर 4.9 से बढ़कर 6.9 हुआ है। तो ये अच्छी बात नहीं है, क्योंकि ये आंकड़ा जितना बड़ा होगा वो दिखाता है कि आपको बहुत ज़्यादा यूनिट कैपिटल मांगता है एक एक यूनिट उत्पादन के लिए। इसके बहुत सारे कारण हो सकते हैं, प्रोजेक्ट डिले हो गया है या उसके रॉ मटेरियल अच्छे से नहीं मिल रहे हैं या दूसरे एनवायरनमेंट क्लियरेंस से लेके आपकी टेक्नोलॉजी आउटडेटेड है, मशीन अच्छा काम नहीं करता। So because of those reasons incremental capital output ratio is down, उसको बेहतर करने की बहुत ज़रूरत। तो research development, ease of doing business, ये सब महत्वपूर्ण है। उसके अलावा इधर बोल बच्चन में कुछ काम का नहीं। एक नीति निकिता खैतान, उन्होंने कॉलम लिखा है जस्टिस ऑन ट्रायल, कि कैसे गरीब लोग उसको अंडर ट्रायल को जेल में रखते हैं, उसको बेल नहीं मिलती क्योंकि उसके पास पैसा नहीं होता। लेकिन पूरी कॉलम में मतलब एग्ज़ाम के लिए हार्डकोर चार पांच मुद्दे गिनवा सके ऐसी चीज़ें नहीं है।
फिर हम पहुँचे पेज नाइन। पेज नाइन पर भी कॉलम्स, आज एक भी कॉलम काम का नहीं। एक तो पाकिस्तान के चुनाव के बारे में काम का नहीं, दूसरा अमेरिकन चुनाव के बारे में राजमोहन गांधी, लेकिन बोल बच्चन टाइप की चीज़ें, हार्डकोर कुछ एग्ज़ाम ओरिएंटेड नहीं। तीसरा है, अब जानते हैं जेएनयू में स्वामी विवेकानंद की मूर्ति लगाई जाने वाली है, उसका कुछ प्रोफेसर विरोध कर रहे हैं कि वो सैफरॉन है और वो भगवाकरण और बीजेपी। उसके विरोध में आज कॉलम लिखी गई है कि स्वामी विवेकानंद, उन्होंने हमेशा कर्मयोग के बारे में बात कही थी, लेकिन जेएनयू के प्रोफेसर खुद कर्मयोगी नहीं है, क्योंकि ये कोरोना के चलते सभी टीचर्स को पावर पॉइंट कैसे बनाए, ऑनलाइन जूम पे लेक्चर कैसे दे, उसके सब ऑनलाइन ट्रेनिंग कार्यक्रम का आयोजन होता है जेएनयू यूनिवर्सिटी द्वारा, लेकिन उनके प्रोफेसर खुद उसमें पार्टिसिपेट नहीं करते और फिर बच्चों को पढ़ाते नहीं कि कोरोना लॉकडाउन है। और उनकी एंट्रेंस एग्ज़ाम का पेपर सेट करना था तो उधर भी उनके प्रोफेसर जाके पेपर सेट नहीं कर रहे वगैरह। तो यानी वो कर्मयोगी नहीं है तो स्वामी विवेकानंद का स्टैचू लगाएंगे तो वो देखकर कर्मयोगी हो जाएंगे। <laughs> यानी कि ऐसी सब बोल बच्चन इस कॉलम में है। वैसे पढ़ के मज़ा है लेकिन एग्ज़ाम के लिए काम का नहीं है। अभी इसके बाद पेज टेन पे चले, जहाँ पर कुछ स्टेट स्पेसिफिक न्यूज़। वैसे तो सब तू तू मैं मैं टाइप की चीज़ें हैं, कांग्रेस बीजेपी महबूबा मुफ्ती ये वो, लेकिन एक अच्छी केस स्टडी मिलती है। उसमें प्राइवेट कंपनी के वैक्सीन ट्रायल के बारे में है, लेकिन उसका हम गवर्नमेंट कंपनी में मॉडिफाई करके केस स्टडी बनाएं। मान लीजिए एक सरकारी फार्मास्यूटिकल कंपनी है जो कोरोना वैक्सीन का ट्रायल कर रही है, तो आपने सब पेशेंट से कंसेंट फॉर्म लिखवाए होंगे कि मुझे कुछ हो जाए तो कंपनी जिम्मेदार नहीं वगैरह। और फिर एक आदमी की तबीयत वैक्सीन लेने के बाद बिगड़ जाती, हालांकि डॉक्टर चेकिंग करके पाते कि वो तो उसको कोई दूसरा ही कॉम्प्लिकेशन था, मान लो डायबिटीज़ था या कोई एक्स प्रॉब्लम जिसके चलते प्रॉब्लम आया, ऐसा नहीं कि हमारी वैक्सीन लेने के चलते उसको प्रॉब्लम आया। लेकिन फिर भी ये व्यक्ति मान लीजिए कंपनी के खिलाफ केस कर देता है, मुझे पाँच करोड़ चाहिए, दस करोड़ चाहिए, कॉम्पेंसेशन दे दो। और आपकी जो सामने प्रतिस्पर्धी कंपनियां हैं, राइवल कंपनीज, उसको तो मज़ा आ जाएगा, वो प्रेस में, सोशल मीडिया में इस चीज़ को बड़ा बड़ा कर दिखवाएंगे, हाईलाइट करवाएंगे, सेंसेशनलाइज करवाएंगे कि ये तो फालतू कंपनी है, इसका प्रोडक्ट मत खरीदना। Obviously this type of things happen. तो आप इस सरकारी फार्मास्यूटिकल कंपनी के मैनेजिंग डायरेक्टर हैं, आप इस टाइप के नेगेटिव प्रोपोगंडा के सामने कैसे लड़ेंगे? मेंस पेपर फोर एथिक्स की केस स्टडी। 1913 में, 1913 में वाराणसी के एक मंदिर से अन्नपूर्णा देवी की मूर्ति चोरी हो गई थी, जो इधर उधर बिकते बिकते स्मगल होते होते कनाडा तक पहुंची थी और फाइनली गवर्नमेंट ने उसको रिकवर किया है और उसको वापस लाया जाएगा, ऐसा मन की बात में प्राइम मिनिस्टर मोदी ने कहा है। तो ये आर्ट एंड कल्चर थोड़ी नज़र रहनी चाहिए। तीसरा मुद्दा, इंडियन मीटियोरोलॉजिकल डिपार्टमेंट, उन्होंने कहा है कि नॉर्दर्न इंडिया में इस साल पहले से ज़्यादा सर्दी होगी क्योंकि ला नीनिया ईयर चल रहा है। ला नीनिया मतलब उस साल वो आप ज्योग्राफी में देख लेना क्या क्या किधर होता है। एक इम्पैक्ट ये होती है कि भारत के अंदर टेम्परेचर पहले से थोड़ा और कम हो जाता है। So look into that thing in geography. So that was page 12, माफ़ कीजिए पेज 11। उसके बाद हम चले पेज 12 पे। पेज 12 पे एक्सप्लेन सीरीज़ में आज कुछ भी काम करने, वही कोरोना वगैरह की बोल बच्चन। पेज थर्टीन, पेज 13 में भी सब इंटरनेशनल रिलेशन में चटपटी और बोल बच्चन टाइप की चीज़ें काम की नहीं। अब वैसे वहाँ पर एनवायरनमेंट के नाम पर कि पाकिस्तान की एक जू में कावन या कवन नाम का हाथी था जो 35 साल से अकेला था और अब उसको कंबोडिया में छोड़ा जाने वाला है। ये जो भी, ये भी एक प्रकार की मतलब चटपटी टाइप की चीज़ है। एनवायरनमेंट में प्रश्न आते हैं ये बात सही, लेकिन इस टाइप के प्रश्न देखे नहीं गए कि दुनिया का सबसे ओल्डेस्ट ये वाला एनिमल था कहीं पर और वो सोशल मीडिया में है और फिर अब इसको इधर से इधर ले गए। पहले ऐसे टर्टल के नाम पर, उरांगुटांग के नाम पर बहुत सारी खबरें चली हैं चटपटी, लेकिन इसमें से UPSC में कुछ पूछा नहीं गया। तो इस टाइप का जनरल नॉलेज तैयार करने बैठे वो कुछ काम का दिखता नहीं। फिर हम चले पेज 14, वहाँ पर वही मिनिस्टर का इंटरव्यू कुछ काम का नहीं। पेज 15 Economy, Economy में कुछ डेवलपमेंट्स। पहला, national highway authority of India जो कि एक स्टैट्यूटरी बॉडी है, उन्होंने कहा इस साल हम लोग करीब 2 लाख करोड़ के हाईवे प्रोजेक्ट बनाएंगे ताकि उस हिसाब से पूरी Economy में इंफ्रास्ट्रक्चर बेहतर हो, मजदूरों को रोजगार मिले, वापस खड़ा कर सके। मित्रों, साल 2000 में Competition Act बनाया गया था ताकि कंपनियां आपस में मिलके कोई कार्टेलाइजेशन करती हो। मान लो सभी सीमेंट कंपनियां मिलके तय करें कि 1500 रुपये से कम में एक सीमेंट की बोरी नहीं बेचेंगे, भले हमको कितना ही सस्ता हमारा उत्पादन क्यों ना हो। तो इस प्रकार की कार्टेलाइजेशन प्रैक्टिसेस, कुछ बार एक ही कंपनी का एकाधिकार हो जाए और वो मोनोपोली टाइप का खेल खेले जिसमें ग्राहक का नुकसान हो रहा हो, उससे लड़ने के लिए Competition Act था जिसमें एक स्टैट्यूटरी बॉडी थी कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया यानी भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग। इसके पावर्स बढ़ाने के लिए Competition Act में amendment की बिल आया है। हालांकि जब तक ये पास नहीं हो जाता तो ड्राफ्ट स्टेज में या जो पास नहीं हुआ है ऐसे बिल में हमने दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं। जब वो फाइनली पास हो जाए तब प्रश्न आते हैं, so don't worry about that. जैसे global positioning system GPS chip होते हैं जिससे हमको पता चलता है कि लोकेशन कहाँ पर है, वैसे ही भारत ने अपना नाविक प्रोजेक्ट किया था, वो Indian regional navigation system I R N double S C something like that. तो ministry of electronics and information technology ने एक टेंडर निकाला है कि ये कोई कंपनी हमको 10 लाख जीपीएस चिप बना कर दे, लेकिन वो चिप में ऐसी सुविधा होनी चाहिए कि वो जो जीपीएस वाले सैटेलाइट होंगे अमेरिका के उससे भी डेटा कैप्चर कर सके और भारत ने जो अपने सैटेलाइट भारत अवकाश में छोड़े हैं जिससे ये रीजनल इंडियन नेविगेशन सिस्टम है उसका नाविक डेटा भी वो कैप्चर कर सके, ऐसे चिप बनाने के लिए ऑर्डर दिया है। हालांकि बाद में फिर वो क्या उसका करते हैं वो सब आएगा तो डिटेल में देखेंगे। आजकल में हो सकता है इंडियन एक्सप्रेस वाला उसकी एक्सप्लेन सीरीज चला ले।
अब क्योंकि ये नवंबर महीना अब ख़त्म होने को है और फिर फरवरी में पहली तारीख को Budget आएगा, तो ये दिसंबर और जनवरी में बहुत सारे कॉलम्स और न्यूज़ आइटम ऐसे आएंगे जहाँ पर कोई ना कोई इंडस्ट्रियल ग्रुप ये कहेगा कि Budget में हमको ये सुविधा चाहिए, कोई एक्सपर्ट बोलेगा कि Budget में ऐसा होना चाहिए। इस टाइप के बहुत सारे स्पेकुलेटिव कॉलम शुरू हो जाते हैं। ऐसे ही न्यूज़ खबरों में कि इस बार इंफ्रास्ट्रक्चर में लिए और क्या करना चाहिए वगैरह, लेकिन ये काम का नहीं। जब असल में Budget बन के आए उसके बाद हमने सिर्फ Budget की स्पीच और उसकी हाईलाइट ऐसे दो पीडीएफ फाइल फाइनेंस मिनिस्ट्री से डाउनलोड करने होते हैं, बाकी सब बोल बच्चन कोई काम का नहीं, don't waste time. Motor vehicle act, उसमें साल 2019 में कुछ सुधार किए गए थे। उसी के अंतर्गत ये Ola, Uber और दूसरी जो कैब कंपनियां होती है, टैक्सी कंपनियां, उस पर अब सरकार ने कुछ नए नियम पुट किए हैं। पहला, यहाँ पर ये जो टैक्सी के ड्राइवर होते हैं, असल में कॉन्ट्रैक्ट के हिसाब से उनको एम्प्लॉयज़ नहीं कहा जाता, वो इंडिपेंडेंट कॉन्ट्रैक्टर हैं, तो उनको सब social security schemes like E P F O, E S I C उसका लाभ नहीं मिलता था। लेकिन सरकार ने नई गाइडलाइंस जारी की हैं कि इन सभी कैब ड्राइवर्स को ये सब Ola, Uber और दूसरी टैक्सी कंपनियों ने हेल्थ इंश्योरेंस भी मुहैया कराना होगा और टर्म लाइफ इंश्योरेंस भी मुहैया कराना होगा, ताकि उनको थोड़ी Social Security रहे, अगर एक्सीडेंट में मर गया परिवार को कुछ पैसा मिले। साथ ही साथ उनको ट्रेनिंग देनी होगी, जेंडर सेंसिटाइजेशन, फिर सर्ज प्राइसिंग, यानी जब शाम को बहुत ज़्यादा डिमांड हो तो अचानक वो टैक्सी के जो किराए हैं वो बढ़ा देते हैं, उसके कुछ नियम्स वगैरह बनाए गए। तो ये ऊपर ऊपर से आप देखिए, that is on page 15। And lastly page 16 sports. Pakistan की टीम न्यूजीलैंड गई थी, लेकिन जो कोरोना के सब नियमों का पालन करना चाहिए नहीं किया था, बहुत सारे प्लेयर बीमार हो गए। तो अब न्यूजीलैंड ने कहा कि पाकिस्तान की टीम अगर ठीक से नहीं रहेगी तो उसको हम वापस भेज देंगे वगैरह, लेकिन हमारे लिए कुछ काम की नहीं। इसकी भी इन लोगों ने तो एक्सप्लेन सीरीज़ बनाई है, अब मुझे नहीं, ये क्या तमाशा चल रहा है यार, छोड़ो।